इस चुनावी दोर में आरोप प्रत्य आरोप का सिलसिला जारी है वहीं बहती गंगा में हाध होते हुए श्रोमनी अकाली दल के सीनियर नेता दर्शन सिंख शिवालिक ने लुधियाना से कॉंग्रिस के उमीदवार रवनीत बिट्टू पर अपने ही पार्टी के वरकर को श्रोमनी अकाली दल का बता कर पुनह अपने ही पार्टी में शामिल करने जैसा संदिक्त आरोप लगाया है और मेडिया में इसका कूट प्रचार कर रहे है